Hello students, welcome to i-Padhai. I hope ठीक होंगे आप लोग सब। तो आज की क्लास में हम पिछले टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे जो हमने कुछ दिनों पहले पढ़ा था, वेपर प्रेशर, उसका सेकंड पार्ट है आज। और वो टॉपिक मुझे लगता है मैंने कंसेप्चुअल लेवल पे इस तरीके से एक्सप्लेन किया था आप लोगों को कि आपको, अ, कंसेप्चुअल पार्ट में तो कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, वेपर प्रेशर क्या होता है। हाँ, अगर फिर भी लगता है तो एक बार दोबारा देख लीजिए उस वीडियो को रिविजन के तौर पे या जैसे भी आपको ठीक लगे। मोटी मोटी बात जो हमने करी थी वो दोबारा कर लेते हैं। मैंने कुछ टर्म्स यूज़ करी थी वेपर प्रेशर को समझते हुए। वेपर प्रेशर का मतलब ये था कि let's say अगर ये मेरा सिस्टम है तो ये जो यहाँ पर सोल्यूशन रखा हुआ है, आप देखेंगे कि इसकी वेपर्स बनने लगेगी, क्लोज स्पेस के चलते वो वेपर्स ऊपर इकट्ठा होने लगेगी। धीरे धीरे आपको लगेगा कि ऊपर का पूरा स्पेस जो है वो वेपर से ऑक्यूपाई हो चुका है। अब वेपर माना गैस है लेकिन वो स्पेस तो ऑक्यूपाई करती ही है। अब कुछ टाइम बाद जब यहाँ पूरा स्पेस उस वेपर से ऑक्यूपाई हो चुका होगा, जब यहाँ प्रेशर खूब हो चुका होगा, तो जो पार्टिकल्स, जितने पार्टिकल्स लिक्विड से गैस में जा रहे थे उतने ही पार्टिकल्स उस वेपर गैस से वापस लिक्विड में आने लग जाएँगे और एक इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश हो जाएगा। यानी इक्विलिब्रियम का मतलब ये कि जितने मॉलिक्यूल्स पानी के या सॉल्वेंट के वेपर में बदल रहे थे, ठीक उतने ही मॉलिक्यूल्स वेपर से वापस पानी में बदल रहे हैं, राइट। तो होगा क्या अब यहाँ पर, होगा ये कि इक्विलिब्रियम आ जाएगा और उस इक्विलिब्रियम के दौरान, उस इक्विलिब्रियम के दौरान जब इस लिक्विड की सरफेस पे जो प्रेशर लग रहा होगा, तब जब इसमें कोई सॉल्वेंट नहीं मिला हुआ होगा तो उस प्रेशर को मैं बोलूँगा पी ए नॉट। तब जब इसमें सॉल्यूट नहीं है, समझिए इस बात को, पी ए नॉट कब बोलूँगा मैं, जब मेरा वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्वेंट हो प्योर स्टेट के अंदर। ये इंपॉर्टेंट है यहाँ प्योर स्टेट, ठीक है ना। आगे चलते हैं। मान लीजिए, मान लीजिए क्या, मान लीजिए ये कि मैंने सॉल्यूट रख दिया है। सॉल्यूट रखने से क्या हुआ, अब जो प्रेशर इस लिक्विड की सरफेस पे लग रहा है उसी को वेपर प्रेशर कहते हैं। लेकिन अब क्योंकि यहाँ पर सॉल्यूट है तो वेपर की सरफेस पे लगने वाला प्रेशर सिर्फ सॉल्यूट की वजह से नहीं, सॉल्वेंट की वजह से और सॉल्यूट की वजह से, दोनों की वजह से। तो इस वजह से कुछ प्रेशर का हिस्सा पी ए कहलाएगा, कुछ प्रेशर का हिस्सा पी बी कहलाएगा। यानी प्रेशर का वो हिस्सा जो सॉल्यूट की वजह से लगेगा वो पी बी और प्रेशर का वो हिस्सा जो सॉल्वेंट की वजह से लगेगा वो पी ए है। तो यहाँ से मेरी ये टर्म्स निकल के आ गई कि पी ए नॉट क्या है, प्योर स्टेट का वेपर प्रेशर। लेकिन जब मैं उसमें सॉल्यूट या सॉल्वेंट मिला दूँगा तो ये नॉट जो कि प्योरिटी का साइन है वो हट जाएगा और उस पी ए या पी बी को फिर मैं वेपर प्रेशर बोलने की बजाय टेक्निकल टर्म पार्शियल प्रेशर से एड्रेस करूँगा। ये हुई बात जो हम लोग पहले भी कर चुके हैं। अब आ जाइए यहाँ पर दो केसेस की बात करते हैं, दो केसेस को समझते हैं इस डायग्राम के थ्रू, ठीक है ना। मान लीजिए मैंने इसमें सॉल्यूट डाला और ओके, मान लीजिए मैंने इसमें सॉल्यूट डाल रखा है और अब की बार मेरे पास दो केसेस हैं। एक तो केस ये है कि मेरा सॉल्यूट वॉलेटाइल है। वॉलेटाइल मतलब सॉल्यूट में अपने आप में क्षमता है कि वो अपनी प्रेजेंट स्टेट से, लिक्विड स्टेट से या सॉलिड स्टेट से वेपर स्टेट में जा सकता है, यानी वॉलेटाइल है। वॉलेटाइल मतलब वेपर में जाने की क्षमता रखता है। जो मेरा सॉल्यूट है वो दूसरे केस में नॉन वॉलेटाइल लिया है, यानी कि वो इस बार वेपर में कन्वर्ट नहीं होगा, उसकी प्रॉपर्टी नहीं है वेपर में कन्वर्ट होने की। अब आ जाइए इस डायग्राम के अंदर और मैं यहाँ सबसे पहले लिख देता हूँ एक बात, मेरा सॉल्यूट जो है वो यहाँ पर वॉलेटाइल है। I hope black pen दिख रहा होगा। ओके, मेरा सॉल्यूट जो है वो वॉलेटाइल है। वॉलेटाइल का मतलब ये कि सॉल्यूट भी वेपराइज होगा तो सॉल्वेंट भी वेपराइज होगा, यानी इसकी भी वेपर्स निकलेगी और निकलेगी, निकलेगी और इसके भी वेपर्स बनेगी। At the very same time आप ये भी देखोगे इसकी भी वेपर्स बन रही थी और इसकी भी बन रही है। तो अब की बार जो यहाँ ऊपर पूरा वेपर का सेक्शन होगा, उस वेपर के सेक्शन में यहाँ पर जो वेपर्स प्रेजेंट होगी वो किस किस की होगी? सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों की होगी, क्योंकि दोनों वॉलेटाइल है। अब अगर अगर दोनों की वेपर्स वहाँ प्रेजेंट है, है ना, तो दोनों की वेपर्स प्रेजेंट है, इसका मतलब ये हुआ कि इस केस में, इस केस में जो मेरा पी एस निकल के आएगा, पी एस मतलब यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, पी एस का मतलब है टोटल प्रेशर, यानी उस पूरे सोल्यूशन के अंदर जो प्रेशर जनरेट हुआ है अब की बार, उस प्रेशर की कहानी क्या रहेगी उसकी बात कर रहे हैं। तो इस बार जो टोटल प्रेशर निकल के आएगा ना, वो P A plus P B होगा। ज़्यादा मुश्किल नहीं है इस बात को समझ। अगर मेरे सिस्टम में दोनों चीज़ें वॉलेटाइल है, सॉल्यूट सॉल्वेंट दोनों, तो उनसे बनने वाली वेपर्स दोनों प्रेशर के लिए कंट्रीब्यूट करेगी, और उस दौरान मेरा जो टोटल प्रेशर निकल के आएगा सॉल्यूशन का, वो उन दोनों के पार्शियल प्रेशर के सम के बराबर होगा। ठीक है, ये तो हुआ एक केस। अब दूसरे केस पे आते हैं। दूसरे केस में मैं क्या करता हूँ, मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से, और हटा करके मैंने क्या कर दिया कि मैंने इसको वॉलेटाइल से अब की बार कर दिया है नॉन वॉलेटाइल। नॉन वॉलेटाइल करते ही देखो कहानी कैसे बदलेगी। नॉन वॉलेटाइल करते ही कहानी ऐसे बदलेगी कि नॉन वॉलेटाइल करते ही अब की बार, अब की बार आप देखोगे कि आपको उस सॉल्यूट की वेपर्स नहीं मिलेगी वहाँ पर, है ना। सॉल्यूट वेपर्स नहीं बनाएगा। क्यों नहीं बनाएगा सॉल्यूट वेपर्स? आप सब जानते हो यार, कितना आसान है समझना कि सॉल्यूट इस बार नॉन वॉलेटाइल लिया है, यानी उस, उस सॉल्यूट की क्षमता ही नहीं है यहाँ पर कि वो अपने आप को इसमें बदल पाए, गैस में बदल पाए। ये तो हुई एक चीज़ कि सॉल्यूट की अपने आप में ही क्षमता बहुत कम है, इसलिए सॉल्यूट वहाँ पर वेपर में नहीं बदल सकता। ठीक है, मान लेते हैं। लेकिन ये सॉल्यूट यहाँ पर एक और चीज़ जनरेट करेगा। कैसे?
ये खुद तो वेपर में बदल नहीं रहा है, लेकिन साथ ही साथ आप देखो ये क्या कर रहा है, इसने यहाँ सरफेस रोक लिया है, यहाँ पर सरफेस रोक लिया है। और एक्चुअली यहाँ वेपराइजेशन के दौरान क्या होता है कि जो पार्टिकल सरफेस पे होते हैं ना, ऐसा नहीं होगा कि यहाँ का पार्टिकल यहाँ वेपर बन के आ जाएगा, this is impossible. ये जो पार्टिकल यहाँ सरफेस के ऊपर लग रहे हैं, मेजरली वो ही पार्टिकल्स इवेपोरेट होके आएँगे। नीचे वाला पार्टिकल तो धीरे-धीरे ऊपर तक आएगा, यानी उस नीचे वाले पार्टिकल के लिए पॉसिबल नहीं है एकदम से इवेपोरेट होकर सीधा ऊपर आ जाना, वो क्या करेगा, धीरे-धीरे ऊपर आ रहा होगा, लेकिन सरफेस के पार्टिकल्स डायरेक्ट कन्वर्जन में पार्टिसिपेट कर रहे होंगे। अब क्योंकि मेरा सॉल्यूट नॉन वॉलेटाइल है तो होगा क्या, वो नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट इस सॉल्वेंट को भी वेपराइज होने से रोकेगा, वो नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट इस सॉल्वेंट को भी वेपराइज होने से रोकेगा, यानी खुद तो, अ, हिस्सा ले ही नहीं रहा है पूरी प्रोसेस में, और जो लेना चाह रहा है उसके अंदर भी एक बाधा बन के, यानी एक ऑब्स्टेकल बन के एक्ट करेगा। कौन? मेरा नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट। और नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट की वजह से होगा क्या, इस बार जो टोटल प्रेशर निकल के आएगा, इस बार जो टोटल प्रेशर निकल के आएगा वो पी ए प्लस बराबर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि पी नाम की कोई चीज ही नहीं है। प्रेशर किस बात का प्रेशर, किस बात का पार्शियल प्रेशर, अगर वो चीज वॉलेटाइल ही नहीं है तो। पहले तो इसको हटाओ, इसको हटाने के बाद भी क्या मैं ये कह सकता हूं कि टोटल प्रेशर उस पीए के बराबर होगा? तो आप बोलोगे ऐसा कैसे हो सकता है जब ये, आ, क्या कह रहे हैं, सॉरी, क्या मैं ये कह सकता हूं कि मेरा total pressure P A not के बराबर होगा? भाई अगर यहाँ सॉल्यूट वॉलेटाइल नहीं है, अगर सॉल्यूट बदल नहीं रहा है, तो जितना प्रेशर होगा वो प्योर सॉल्वेंट की वजह से ही तो होगा। और आप सब जानते हैं प्योर सॉल्वेंट को मैंने पी ए नॉट लिख रखा है, ठीक है। लेकिन क्या मेरा ये कहना ठीक है कि ये दोनों बराबर हो जाएँगे? तो मैंने अभी अभी आपको बताया कि ऐसा नहीं होगा, ये दोनों बराबर नहीं होंगे। क्यों? कि सॉल्यूट यहाँ खुद तो वॉलेटाइल नहीं है, लेकिन वो साथ साथ में उस सॉल्वेंट को भी भाप में बदलने से रोक रहा है। यानी कि वो इस वक्त जो इस सिस्टम का प्रेशर है वो पी ए नॉट से भी कम हो चुका है। जितना प्योर सॉल्वेंट अकेले में वेपर जनरेट कर पाता था ना, वो उतनी भी नहीं कर पाएगा उस नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट की प्रेजेंस में, क्योंकि वो नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट इस सॉल्यूशन की सरफेस पे रिसाइड करके वेपराइजेशन की पूरी प्रोसेस के अंदर एक ऑब्स्टेकल बन रहा होगा, एक रुकावट बन रहा होगा। तो ये तो कहानी होगी तब जब एक वॉलेटाइल होगा, जब एक नॉन वॉलेटाइल होगा। इस पे हम वापस आएँगे, इसकी बात हम वापस करेंगे। तब तक के लिए एक बार, तक के लिए एक बार अपन वापस यहीं आ जाते हैं। ये दो चीज़ अपन ने पढ़ ली है और इन दो चीज़ों को एक बार के लिए वापस देख लो कि अगर वॉलेटाइल होगा मेरा सॉल्यूट तो पी ए प्लस पी दोनों, यानी पार्शियल प्रेशर सॉल्यूट का भी और पार्शियल प्रेशर सॉल्वेंट का भी, दोनों मिलके प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन बना रहे होंगे। लेकिन ऐसा नहीं होगा किस केस में, जब मेरा सॉल्यूट नॉन वॉलेटाइल। इस केस के बारे में हम आगे जो नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो होगा Relative lowering of vapour pressure. Relative lowering of vapour pressure यानी यहाँ पर जो नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट के वहाँ ऐड करने की वजह से तो आप देखते हैं कि टोटल प्रेशर सॉल्यूशन का वो प्योर सॉल्वेंट से भी कम हो जाता है। इस चीज़ को एक्सप्लेन करेंगे अपन नए टॉपिक में जिसका नाम क्या होगा, relative lowering of vapour pressure. के बारे में आपको अलग से वीडियो में। ये अपने आप में एक तरीके की क्या है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। अब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या होता है, जिनको नहीं पता उस वीडियो का इंतजार करें, क्योंकि अपने आप में एक टॉपिक है और इसको बेहतर रहेगा अगर अपन अलग से ही एक्सप्लेन करें। तो ये चीज़ जो केस टू था जिसमें हम नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट को सॉल्वेंट में, वॉलेटाइल सॉल्वेंट में के बारे में हम अलग से बात करें। अब सारा फोकस रहेगा इस केस वन के ऊपर, यानी कि सॉल्यूट के ऐड करने पे होगा क्या। चलो ठीक है, ये बात तो ठीक समझ में आ गई। अब मुझे एक चीज़ ये बताओ, क्या मेरा पी यानी पार्शियल प्रेशर सॉल्वेंट का पी ए नॉट के बराबर होता है? क्या मेरा पी बी पी बी नॉट के ही बराबर होता है या कुछ फर्क आता है? कहने का मतलब ये है, जब एक, एक तरफ मेरा जो सॉल्वेंट और सॉल्यूट है दोनों प्योर स्टेट में नॉट लगा हुआ है और उनका अपने आप में कुछ वेपर प्रेशर, दूसरी तरफ इन दोनों को मैंने मिला दिया तो पार्शियल प्रेशर सॉल्यूट और पार्शियल प्रेशर सॉल्वेंट का, क्या इनकी मैथमेटिकल न्यूमेरिकल वैल्यूज जो निकल के आएगी वो बराबर आएगी, नहीं आएगी तो क्या फ़र्क रहेगा, ज़्यादा रहेगी कम रहेगी, क्या डिफरेंस रहेगा? इस चीज़ को समझना भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। यानी कि मेरा मेजर कहने का मतलब ये है कि वो वेपर प्रेशर जो सॉल्वेंट अकेले में बना पा रहा है ये नॉड, वो पीए के बराबर नहीं होगा। इसके अंदर भी एक फैक्टर अप्लाई हो रहा होता है, वो ये हो रहा होता है, इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा, विजुअलाइज कीजिएगा। जब दो तरह के, अ, पार्टिकल्स आपस के अंदर एक तरह के सॉल्यूशन में आते हैं, जैसे कि यहाँ पर, तो ये पार्टिकल्स जो सिमिलर पार्टिकल्स हैं ये एक दूसरे के मिनिमम अट्रैक्शन में बॉन्डेड तो होंगे ही होंगे, चाहे वो वॉन्डर वॉल ही हो भी हो, मिनिमम से मिनिकर मिनिमम से मिनिमम इंटर पार्टिकल अट्रैक्शन लग रहा होगा, वाटर के पार्टिकल्स में भी लग रहा होगा, हो सकता है वाटर और सॉल्यूट के पार्टिकल्स में भी लग रहा हो, लेकिन ये जो आपसी इंटरेक्शन होगा ना इनका, उनकी वजह से इनके प्रेशर में चेंज आएगा। ये एक डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं है कि आप लोग ऐसे बता देंगे कि इस पर्टिकुलर फैक्टर की वजह से चेंज आ रहा है। एक्चुअली होता है कि चार पाँच फैक्टर्स होते हैं, इनकी साइज एक फैक्टर होता है, ठीक है, वाटर या सॉल्यूशन की डेंसिटी एक फैक्टर है, कंसंट्रेशन एक फैक्टर है, ठीक है, वॉल-, अ, मोबिलिटी एक फैक्टर है, विस्कोसिटी एक फैक्टर है। सब फैक्टर्स के चलते क्या होता है, बहुत माइन्यूट लेवल पे प्योर स्टेट के वेपर प्रेशर और पार्शियल वेपर प्रेशर के अंदर डिफरेंस होता है। और उस डिफरेंस को कैलकुलेट करने के लिए, उस डिफरेंस को समझने के लिए हम क्या बात करते हैं, हम बात करते हैं।
राउल्ट्स लॉ की। राउल्ट्स लॉ अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है, पर खास बात यह कि सिंपल भी बहुत है, आपको बिल्कुल परेशानी नहीं होगी इसको समझ। राउल्ट्स लॉ ने क्या करा, राउल्ट्स लॉ ने प्योर स्टेट के वेपर प्रेशर और पार्शियल स्टेट के वेपर प्रेशर के बीच में एक रिलेशन स्टेब्लिश कर दिया। यानी कि तब जब पानी अकेला है, यानी जब, जब पी नॉट है, और दूसरा केस जब पी बी नॉट है, यानी जब सॉल्यूट अकेला है, वॉलेटाइल है, दोनों वॉलेटाइल है, वॉलेटाइल की बात हो रही है, केस वन की बात हो रही है, केस टू के बारे में बात नहीं कर रहा। और पी ए यानी पार्शियल प्रेशर ऑफ ए और पार्शियल प्रेशर ऑफ बी, इसके बीच में क्या रिलेशन रहेगा, ये किसने दिया, राउल्ट्स लॉ ने दिया। और बहुत सिंपल बात कही इन्होंने, वो बात क्या थी, किसी भी कंपोनेंट का, let's say solute का या सॉल्वेंट का, ए या पीबी, किसी भी कंपोनेंट का पार्शियल प्रेशर उसके सॉल्यूशन में, वापस बोल रहा हूं, किसी भी, अ, कंपोनेंट का पार्शियल प्रेशर उसके सॉल्यूशन में किसके बराबर होता है, उसके प्योर स्टेट के वेपर प्रेशर टू उसका मोल फ्रैक्शन। कितना सिंपल लॉ है, कितनी सिंपल सी बात बोली उसने कि जो पार्शियल प्रेशर है वो दोनों फैक्टर पे डिपेंड करता है। का प्योर स्टेट का वेपर प्रेशर तो है ही है, लेकिन उसके अंदर थोड़ा सा गिरावट आ सकती है, थोड़ा बढ़-, बढ़ोतरी आ सकती है, वो डिपेंड करेगा कि आपने क्या मिलाया है, किस तरीके से मिलाया है। लेकिन उसके मोल फ्रैक्शन और प्योर स्टेट का जो प्रोडक्ट होता है वो हमेशा उसके पार्शियल प्रेशर के इक्वल होता है। ये राउल्ट्स लॉ है और कुछ भी नहीं है ना। ऐसे यहाँ पर तुम पीबी देखोगे तो ये कितना आ जाएगा, P naught into X B. ये दो बड़े सिंपल से फॉर्मूले जिनका इनडायरेक्ट और डायरेक्ट यूज ही दोनों देखने को मिलेगा हमें इस चैप्टर के अंदर। दो सिंपल फॉर्मूले जिनका डायरेक्ट और इनडायरेक्ट यूज हमें आराम से देखने को मिलेगा इस चैप्टर के अंदर, वो राउल्ट्स लॉ ने दिए हैं। क्या है, सुन लो वापस, कि किसी भी कंपोनेंट का उसके सॉल्यूशन में जो पार्शियल प्रेशर होता है वो उसके प्योर स्टेट के वेपर प्रेशर और मोल फ्रैक्शन के प्रोडक्ट के बराबर होता है। सिंपल सा लॉ, क्या कहते हैं इसको, राउल्ट्स लॉ। I hope समझ में आया होगा आपको। अब देखो वापस आते हैं यहाँ पर, इस इक्वेशन को आगे कंटिन्यू करते हैं। ध्यान से देखते रहिएगा, टॉपिक बड़ा सिंपल है। बात यह है कि अभी चैप्टर की फाउंडेशन चल रही है। फाउंडेशन का मतलब अभी हम अंडरग्राउंड काम कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं बहुत बेसिक लेवल तैयार कर रहे हैं इस चीज़ का, ताकि जब हम कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज या फिर, अ, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस की वजह से जो वहाँ पर वांट हॉफ फैक्टर इंक्लूड करेंगे अपन, डिसोसिएशन और एसोसिएशन की बातें चलेगी, उन सब के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन उनको समझने के लिए फाउंडेशन बहुत ज़रूरी है। आप में से बहुत लोगों को ऐसा लग सकता है कि यहाँ पर बहुत ईजी टॉपिक पढ़ाया जा रहा है, पर समझ के चलिए इस बात को, ये आगे बहुत काम आने वाला है, है ना। तो ईजी हो या ना हो मैटर नहीं करता, कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात। तो आ जाओ वापस यहीं पर, इसकी बात कर रहे थे हम केस वन में, जबकि सॉल्यूट वॉलेटाइल है, हमने देखा था कि टोटल प्रेशर सॉल्यूशन का इसके बराबर आएगा पीए और पीबी के बराबर। बहुत कॉमन सेंस की बात है। अब मैं क्या करता हूँ, पीए और पीबी के फॉर्मूले पुट कर देता हूँ, कहाँ से, राउल्ट्स लॉ से। तो मैंने क्या लिख दिया, P A naught into X A और इसको हटा करके मैं डॉट लगा देता हूँ ताकि कंफ्यूजन। हाँ मैंने लिख दिया not into x B. अब आप सब जानते हो ना, एक्स ए, सी बात बता रहा हूँ यार, दोनों के मोल फ्रैक्शन का सम जो होता है वो वन होता है। किसी भी सॉल्यूशन के जितने भी कंपोनेंट्स हैं उन सबके मोल फ्रैक्शन का सम वन के बराबर होता है, बात सबको पता होगी। वैसे भी फ्रैक्शन है तो ये लॉ तो एप्लीकेबल होने वाला है ही। अब क्या करो, मैंने क्या करा, एक्स ए को मैंने लिख दिया वन माइनस एक्स बी, या उल्टा भी कर सकता हूँ मैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा उससे यार, फॉर्मूला तो एक ही बन के आने वाला है ना, मुझे बस वेरिएबल्स को कम करना है। ये क्या होगा, पी एस किसके बराबर आ जाएगा, पी एस किसके बराबर आएगा, P A naught into one, P A naught minus P A naught X B plus naught, ठीक है ना। अब कुछ नहीं है, सिंपल सा फॉर्मूला बन के क्या आ गया, ये नॉट को तो यहीं रख लो, पर क्या लेकर के आ जाओ दस का एक्स, और ब्रैकेट्स में क्या आ जाएगा, इसको कैसे भी कर सकते हो, इसको उल्टा भी करके कर सकते हो। मेजर जो कहानी है वो यहीं से आ रही है, मैंने कुछ भी नहीं किया है। इस सिंपल से कॉमन सेंस भरे टॉपिक को, सिंपल से कॉमन सेंस भरी इक्वेशन को मैंने राउल्ट्स लॉ के साथ मिला दिया है, पी ए और पी बी की वैल्यू रख दी है, और उसके बाद में मोल फ्रैक्शन का सिंपल लॉजिक कि दोनों के मोल फ्रैक्शन का सम होता है उसको यूज कर वेरिएबल्स कम करने की कोशिश करिए। आप चाहे तो एक्स बी को भी वन माइनस एक्स ए करके इक्वेशन बना सकते हैं। मेन चीज़ है यहाँ पर राउल्ट्स लॉ और इस बात का कि टोटल प्रेशर सॉल्यूशन का P A plus P B के बराबर होगा। दोनों का जो मिक्सचर हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इतना इंपॉर्टेंट है कि ये जो प्रॉपर्टी है colligative property, relative lowering of vapour pressure, जो कि तब उठती है, तब अराइज होती है जब मैं मेरे वॉलेटाइल <coughs> सॉल्वेंट में, सॉरी, जब मैं मेरे वॉलेटाइल सॉल्वेंट में सॉल्यूट ऐड करता हूँ जो कि नॉन वॉलेटाइल होता है। इसकी बात हम बहुत जल्द क्लास के अंदर करने वाले हैं, वहाँ से टॉपिक अच्छे लेवल पे शुरू हो जाएगा। अभी भी चल रहा है, समझते हुए चलो, एक एक चीज़ को सीखते हुए चलो। आगे हो सकता है अपन नेक्स्ट जो का वीडियो बनाए उसके अंदर कुछ क्वेश्चंस करने की कोशिश करें जिससे आपका न्यूमेरिकल एस्पेक्ट जो है वो प्रिपेयर हो, ताकि आप क्वेश्चन न्यूमेरिकल्स को, और वो भी जितना ये थ्योरी इंपॉर्टेंट है उतना इंपॉर्टेंट वो है। In fact exam point of view से न्यूमेरिकल ज़्यादा निकल के आते हैं ना इस चैप्टर से, तो ठीक है उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन प्रिपरेशन अपनी बेस्ट होनी चाहिए। तो समझते रहिएगा, जुड़े रहिएगा, आगे भी मिलते रहेंगे क्लासेस के थ्रू। मज़ा आ रहा होगा आपको, नहीं आ रहा है तो कमेंट्स में बताइए कि क्यों नहीं, पूरी कोशिश करूँगा कि मज़ा दें आपको ज्ञान के साथ साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye.